नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Madhu ki Pathshala पर। Today in this video we are going to discuss our next poem of sixth class Honeysuckle, that is thewonderfulwords. इस वीडियो में हमें ये पता लगेगा कि वर्ड्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है। Actually we convey our message, our ideas, our thoughts by using a language. कभी भी कोई बातचीत करनी होती है तो वर्ड्स यूज़ होते हैं, कोई मैसेज कन्वे करना है तो वर्ड्स यूज़ होते हैं। हम कहते हैं कि मेरे ये थॉट्स हैं, मेरा ये आइडियाज़ हैं, तब भी उनको वर्ड्स की ज़रूरत होती है। तो आज इस वीडियो में हम यही तो समझेंगे कि वर्ड्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं और अगर हमारी थॉट अच्छी है तो हम अच्छे ही वर्ड्स जो हैं आगे तक कन्वे कर पाते हैं। देखिए, imagine a world without language. आज के जो वर्ल्ड है, क्या आप उसको विदाउट लैंग्वेज इमेजिन कर सकते हो? ये पॉसिबल ही नहीं है। All humans speak at least one language. At least लिखा है इसने कि एक लैंग्वेज तो आप बोलते ही हैं और मोर देन वन लैंग्वेज ही यूज़ हो जाती है हमारी। The words we speak bring out our thoughts. Read the following poems on words. हमारे थॉट्स को ही तो क्या करते हैं, हाईलाइट करते हैं हमारे वर्ड्स। जब हमें बहुत गुस्सा आ रहा होता है तो हमारे वर्ड्स जो होते हैं उसी तरीके के हो जाते हैं। जब हमें बहुत प्यार आ रहा होता है तो हमारे वर्ड्स उसी तरीके के हम यूज़ करते हैं। तो इसीलिए जो माइंड में थॉट्स चलती हैं, जो हमारे आइडियाज़ चलते हैं, उनको वर्ड्स की ज़रूरत होती है। अब इस फॉर्म को पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद इसके की पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। Never let a thought shrivel and die for want of a way to say it. देखो, श्रीवल का मतलब क्या होता है? आप उसको क्या करते हो, ड्राई कर देते हो या उसको छोटा कर देते हो, पहले से जितना है उससे भी छोटा कर देना। ठीक है, आप इसको समझ लो ड्राई कर देना जैसे, ठीक है, या स्मॉलर। तो never let a thought shrivel and die, अपनी थॉट को कभी भी सूखने मत दो, मरने मत दो। For want of a way to say it, सिर्फ इसलिए कि आप जो है एक रास्ता देख रहे हैं कि किस तरीके से इसको बोला जाए। For want of a way to say it, इसको बोलने का आपको एक तरीका होना चाहिए अपनी थॉट को बोलने का। And for English is a wonderful game and all of you can play it. और इस फील्ड में, यानी कि अगर अपने थॉट्स आपको कन्वे करने हैं तो इस फील्ड में आपकी इंग्लिश जो है वो ब्यूटीफुल लैंग्वेज है, वंडरफुल गेम है और हर कोई इस गेम को खेल सकता है, यानी कि everyone is capable to speak in English. ठीक है, तो never let a thought shrivel and die, अपनी थॉट को कभी भी मरने मत दो, कभी सूखने मत दो, कभी छोटी मत होने दो। For want of a way to say it, अगर आप बोलना चाहते हैं, एक रास्ता पाना चाहते हैं अपनी थॉट्स को कन्वे करने का, for English is a wonderful game and all of you can play it. तो इसके लिए हमारी इंग्लिश जो है वो एक वंडरफुल गेम है, यानी कि the best way to convey your message is language English. Okay, देन और ये ऐसा गेम है जो हर कोई खेल सकता है, यानी कि आप, मैं और सब जो है इंग्लिश अच्छे से बोल सकते हैं। All that you do is match the words to the brightest thoughts in your head. जो भी आप करते हैं इज मैच द वर्ड्स, वो आपके वर्ड्स के साथ मैच करते हैं। To the brightest thoughts in your head, और जो आपके दिमाग में चल रहा होता है, जो भी ब्राइटेस्ट थॉट्स होती हैं, उनको भी आप क्या करते हो, वर्ड्स के अंदर डाल देते हो। So that they come out clear and true. और जब आप इसको वर्ड्स में पिरो देते हो तो आपकी थॉट्स जो होती हैं वो भी क्या हो जाती हैं, क्लियर हो जाती हैं, ट्रू हो जाती हैं, यानी कि उनको क्या मिल गया, एक बेस मिल गया। And handsomely groomed and fed, और जब आप इसको क्या कर देते हो, बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर देते हो। ग्रूम्ड का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रिपेयर्ड, ठीक है। जब आप अपनी थॉट्स को क्या करते हो, अच्छे से प्रिपेयर कर देते हो, एंड फेड, और उसको खाना खिला देते हो, यानी कि उसको फीड कर देते हो। For many of the loveliest things have never yet been said. और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत ही लवली होती हैं, यानी कि सबसे अच्छी होती हैं, और जो आज तक बोली भी नहीं गई हैं, ठीक है, जो आज तक कही भी नहीं गई हैं। तो ये क्या हुआ हमारे पास कि जो हमारी थॉट होती है वो हमारे माइंड में है, वो आज तक ऐसा नहीं है कि जितने भी माइंड्स हैं सारी थॉट्स जो हैं अभी तक बाहर आ चुकी हैं, अभी भी बहुत सारी थॉट्स ऐसी ऐसी हैं जो माइंड के अंदर रही हुई है, लेकिन वो अभी तक बोली नहीं गई हैं। तो इसने कहा है कि आप अपनी थॉट्स को वर्ड्स दे दीजिए और आप उसको, अ, अच्छे से बाहर निकालिए क्लियर तरीके से, और उसको आप सजाइए, आप उसको फीड कीजिए, ठीक है, तो लवली थिंग्स निकल करके बाहर आएंगी। देन सेकेंड पैराग्राफ में हमारे पास क्या आता है, सेकेंड स्टैंजा आप कह लीजिए कि words are the food and dress of thought. बहुत ही प्यारी लाइन है ये कि वर्ड्स जो होते हैं वो फूड होते हैं, ड्रेस होती है थॉट की। पहले थॉट जो होते हैं हमारे माइंड में है, किसी को नहीं पता क्या थॉट है, है ना, सिर्फ हमें ही पता है वो। लेकिन जैसे ही हम उसको वर्ड्स दे देते हैं, यानी कि हमने उसको क्या दे दिया, उसको फूड दे दिया, ठीक है। देन हमने उसको क्या कह दिया कि उसको ड्रेस दे दी, हमने उसको बाहर सजा करके जो है पेश कर दिया, आगे प्रेजेंट कर दिया। They give it its body and swing. Words जो होते हैं हमारी थॉट को क्या देते हैं, एक बॉडी दे देते हैं, ठीक है। यानी कि वो एक कहते हैं ना कि एक तो सिर्फ हमने सिर्फ इमेजिन किया, हमने सिर्फ सोचा, ठीक है, लेकिन अगर हम उसको क्या कर देते हैं, बाहर निकाल देते हैं, तो वो एक, अ, फिजिकल फॉर्म जो है अपनी अटेन कर लेते हैं। एंड स्विंग, और क्या होता है स्विंग का मतलब कि मूव अपवर्ड्स एंड डाउन, है ना, या फिर आप ये समझ लीजिए कि कर्व, अ, कंडीशन में जैसे कि मूव करता है, तो ये एक बॉडी दे देते हैं। And swing and everyone's longing today to hear some fresh and beautiful thing. और इसको जो है क्या है, एक स्विंग मिल जाता है, एक उड़ान मिल जाती है, ठीक है। और हर कोई जो है आज की लाइफ में एवरीवन्स लॉन्गिंग, लॉन्गिंग का मतलब क्या होती है, डिज़ायर।
ये इंपॉर्टेंट वर्ड है आपके लिए। लॉन्गिंग का मतलब क्या होता है? डिज़ायर। जो हमारी इच्छा है, आज के टाइम में हमारी जो इच्छाएं हैं वो क्या है कि हर कोई फ्रेश और ब्यूटीफुल थिंग सुनना चाहता है। फ्रेश एंड ब्यूटीफुल थिंग्स क्या है, सुनना चाहता है। But only words can free a thought from its prison behind your eyes. लेकिन इसके लिए आप जो है सुना कब सकते हो, जब आपके थॉट्स जो हैं वो बाहर निकलेंगे। और इसके लिए इसने क्या बोला है, वो कैसे निकलेंगे, वो वर्ड्स के थ्रू निकलेंगे। तो आपकी आईज़ के पीछे जो एक पिंजरा बना हुआ है, उस पिंजरे के अंदर जो थॉट्स चल रही हैं उनको आप क्या कीजिए, फ्री कर दीजिए वर्ड्स दे करके। Okay, but only words can free a thought from its prison behind your eyes. Okay, maybe your mind is holding now a marvellous new surprise. अब इसने क्या बोला कि शायद हो सकता है अभी अभी भी आपके माइंड में कोई बहुत ही मार्वलस यानी कि वंडरफुल थॉट जो है वो चल रही हो और वो सबके लिए क्या हो, एक नया सरप्राइज हो। ठीक है, यानी कि कोई ज़रूरी नहीं है कि महान लोग ही महान स्टेटमेंट दे सकते हैं या फिर कोई आ, कह सकते हो कि वर्ड्स, इंपॉर्टेंट वर्ड्स वही दे सकते हैं। हर किसी में एक ऐसा टैलेंट होता है, हर किसी की थॉट्स जो होती हैं वो अलग होती हैं, पर्सन टू पर्सन भी वेरी करती हैं। तो इस वजह से कहा है कि आप अपनी थॉट्स को बाहर निकालिए। ये वर्ल्ड जो है हर बार एक नई चीज़ का स्वागत करने के लिए बैठा है और आप अपने थॉट्स को वर्ड्स दे करके उस वर्ल्ड को प्लेजर दे दीजिए। ठीक है, तो ये हो गई हमारे पास पोम। ठीक है, कौन सी, thewonderfulwords, and it is written by Mary O'Neill. ठीक है, Mary O'Neill is the poet of this poem thewonderfulwords. ठीक है, अभी हम इसके की पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पोम क्या है हमारी, thewonderfulwords, and who is the poet, अभी अभी हमने डिस्कस किया, मेरी ओनील। ठीक है, थीम क्या है, words are necessary to express one's thoughts, ideas and feelings. Words जो हैं बहुत ज़रूरी होते हैं हमारे थॉट्स को, आइडियाज़ को और फीलिंग्स को कन्वे करने के लिए। एंड, uh, जो राइम स्कीम है इसकी वो क्या आ जाएगी, ए बी सी बी। कैसे आ जाएगी मैं आपको शो कर देती हूँ। देखिए यहाँ पे पहली लाइन में हमारे पास एंड हो रहा है वर्ड एक से। ठीक है, डाई लिखेंगे हम इसको, डाई है तो हमारे पास ए जो है इसकी क्या आ जाएगी, पहली साउंड के लिए हम इसको दे देंगे राइम स्कीम। देन इट है हमारे पास, इट जो है किसके लिए आ जाएगा, बी के लिए। Then wonderful game, die it game match नहीं हो रहे हैं इसलिए फिर से क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। और इट जो है इट से मैच हो ही रहा है तो क्या लिख देंगे, बी लिख देंगे। तो ए बी सी बी, या फिर हम जो है अगली चार लाइंस जो है देखेंगे तो उसमें थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या है, वर्ड्स हैं, वर्ड्स हमारे पास क्या हो गया, ए हमारे पास आएगा, हेड हो गया वो बी आएगा, देन ट्रू हो गया वो सी आ रहा है। देखो तीनों ही आपस में कहीं भी मैच नहीं कर रहे, लेकिन हेड जो है वो फेड के साथ मैच हो रहा है, इसलिए हमने इसको क्या नाम दे दिया, बी दे दिया। तो ए बी सी बी हमारे पास क्या आ जाएगी, इसकी राइम स्कीम आ जाएगी। ठीक है, आई होप ये चीज़ समझ में आ गई। नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करते हैं।
A B C B is the rhyme scheme. Then literary devices. Literary devices में सबसे पहला है हमारे पास मेटाफर। इसने क्या बोला, मेटाफर क्यों है? क्योंकि इसने बोला सीधा कि English is a wonderful game. इसने ये नहीं बोला English is like a wonderful game, English is a wonderful game. हमने जो है उसकी बॉडी ही दे दी उसको। जब भी हम किसी को कंपेयर कराते हैं और उसको सिर्फ उसका सब्सिट्यूट मान लेते हैं, substitute in the sense without using as और लाइक, सीधा ही कह देते हैं कि तू चांद है, तू चांद जैसी है, ऐसे नहीं बोला हमने, बोला तू चांद है, तो हमने चांद को क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया, ठीक है, किसके साथ, अपने जो भी बिलवर्ड है या फिर जिसकी भी हम प्रेज कर रहे हैं उसके साथ, ठीक है। तो वहाँ पे हमारे पास क्या होता है, मेटाफर होता है। तो इसने लिखा कि English is a wonderful game, English क्या है, एक वंडरफुल गेम है, तो इसलिए हमारे पास इसमें क्या आ गया, मेटाफर आ गया, ठीक है। Words are the food and dress of thought. अब यहाँ पे वर्ड्स के लिए इसने यूज़ किया है मेटाफर कि वर्ड्स जो है वो क्या है, वो फूड है या फिर क्या है, वो ड्रेस है, किसकी, थॉट की। तो इन दोनों में ही हमारे पास क्या है, मेटाफर यूज़ हुआ है। नेक्स्ट हमारे पास देखिए, सेकेंड हमारे पास लिटरेरी डिवाइस है इसके अंदर टोन। टोन कैसी है इसकी, इंस्पायरिंग है, मोटिवेशनल है। ऑब्वियसली हम क्या कर रहे हैं वहाँ पे, हमारा जो भी रीडर है उसको क्या कर रहे हैं, इंस्पायर कर रहे हैं for using his और हर वर्ड्स, ओके, and motivate कर रहे हैं उसको कि आपके जो आंखों के पीछे का, पीछे का जो एक पिंजरा है उसमें से वो जो थॉट्स चल रही हैं उनको निकालो, ठीक है, वो प्रेजेंट करो वर्ल्ड के सामने, because the world is waiting for new surprises. Then हमारे पास थर्ड आता है पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन इसने क्या बोला कि words are the food and the dress of thought, they give, give its body and swing. अब देखो पहले इस ये लाइन जो थी हमारे पास मेटाफर में हमने यूज़ की थी, तो इसको बेस बना करके नेक्स्ट वाले में हमारे पास पर्सोनिफिकेशन है कि दे गिव इट्स, यहाँ पे क्या लिखा था, they give its body and swing. तो इसमें क्या हो गया हमारे पास, दे हमने किसके लिए यूज़ किया है, वर्ड्स के लिए यूज़ किया है। वर्ड्स जो हैं वो क्या दे रहे हैं उसको, बॉडी और स्विंग दे रहे हैं थॉट को। तो देने का काम किसका है, लेना देना जो भी है, जो भी करता है वो क्यों ह्यूमन बीइंग कर रहा है ना, ठीक है, इन द सेंस कि हम कोई हाथ से कोई चीज़ लेते देते हैं तो वो क्या हो गया, ह्यूमन्स का काम हो गया, तो इसलिए पर्सन का काम हो गया, तो इसलिए क्या हो गया यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन हो गया। नेक्स्ट हमारे पास है एलिट्रेशन। ये तो आपको मिल ही जाएगा, वंडरफुल वर्ड्स के अंदर भी, वर्ड्स के अंदर भी हमारे पास पर्सोनिफिकेशन है, पोम का जो टाइटल है उसके अंदर भी हमारे पास क्या है, सॉरी एलिट्रेशन है, ठीक है। Want of a way that they come out clear, ये जो फ्रेजेज है मैंने यहाँ पे अलग से निकाले हुए हैं और ये हमारी पोम के अंदर यूज़ हुए हैं। वांट ऑफ अ वे जो सेकेंड लाइन में था, for want of a way to say it, है ना, अगर आप कहना चाहते हैं इनको तो आप कोई रास्ता देखना चाहते हैं कि किस तरीके से बोला जाए, तो उसके लिए था दैट दे, टी टी के लिए हो गया, कम आउट क्लियर सी और सी के लिए हमारे पास क्या हो गया, एलिट्रेशन हो गया। तो ये हमारे पास क्या है, इसके कुछ, अ, की पॉइंट्स हैं जो हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। आई होप ये आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। इसी तरह की और वीडियोस के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। Thank you very much for being with us.